Hello guys, welcome to math with Azim. मैं अजीम आप सभी लोगों का फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। लास्ट वीडियो में जो है हमने सैंपल क्वेश्चंस करे थे equation simple equation के, और मैंने बोला था कि simple equation के जो टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको करवाऊंगा, और जो एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस हैं वो आप खुद ट्राई करने वाले हैं। और बोला था कि भाई जो मतलब आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा उसके लिए मैं स्पेशल कोई एक वीडियो बना लूंगा जो आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा। आज जो स्टार्ट करने वाले हैं, आज का जो टॉपिक है वो है simple equation को सॉल्व करने का second method, method second method second for solving the simple equation, और method का नाम है transposing method. ठीक है ना, बहुत ही अच्छा method है। मतलब ये लगा लो कि जो मैंने लास्ट टाइम आपको method समझाया था वो भी एक method है, बट जो आगे तक यूज होने वाला method है वो है आपका ट्रांसपोर्ट transposing method, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इजी भी है। इससे जो क्वेश्चंस होते हैं आपके वो बहुत ही इजी वे में आपके सॉल्व हो जाते हैं। सो इसलिए transposing method पर थोड़ा सा फोकस ज्यादा करना, क्योंकि आगे तक आपको यूज होने वाला है ये। ठीक है, सो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि videos आपको रेगुलरली मिलती रहे, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी किया करें। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। So transposing method, transposing method होता क्या है, है ना, क्या होता है, कैसे होता है, आज पूरा समझने वाला है। चलिए आ, कोई एक equation हम पहले लिख लेते हैं, पहले कोई एक equation लिख लेते हैं, हम लिख लेते हैं like three x plus five is equals to twenty. ये मान लीजिए कोई एक equation दी हुई है, equation नंबर वन, मतलब मैंने इसे नाम दे दिया equation को equation नंबर वन। ये कोई एक equation दी हुई है। देखिए मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था कि equation के दो पार्ट होते हैं आपके, L H S L H S और होता है आपका आर एच एस। ठीक है, दो पार्ट होता है। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि L H S left hand side, R H S right hand side. Equal के लेफ्ट वाले को लेफ्ट हैंड साइड और इक्वल के राइट वाले को राइट हैंड साइड बोलते हैं। ठीक है, ये बात बताई थी मैंने। सो transposing method में हम क्या करते हैं, transposing method में हम करते हैं कि आपके जो देखिए सबसे पहले ये समझिए आप कि simple equation का मतलब अगर बोला जाए आपको सॉल्व the simple equation, उसका मतलब क्या होता है, उसका मतलब ये होता है कि जो भी वेरिएबल equation में आपको दिया गया है उसकी वैल्यू हमें निकाल के बतानी है। ठीक है, और उस वैल्यू को निकालने के लिए हम कोशिश ये करते हैं कि हमारा एक साइड तो बस वेरिएबल वाला टर्म रह जाए, लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड कोई भी एक साइड, यानी कि हमारा रह जाए, एक तरफ रह जाए वेरिएबल और एक तरफ हो जाए सारे कांस्टेंट। ठीक है ना, ये हमारी कोशिश बनी रहती है। तो उसके लिए क्या करते हैं, transposing method में हम क्या करेंगे, जो हमारा जो देखिए यहाँ ये कांस्टेंट है, फाइव हमारा कांस्टेंट है, ट्वेंटी हमारा कांस्टेंट है, और थ्री एक्स ये पूरा एक जो टर्म है वो वेरिएबल है। ठीक है ना। सो हमारी कोशिश क्या रहती है कि हमारा वेरिएबल वाला टर्म तो एक साइड रह जाए, यानी कि वेरिएबल वेरिएबल तो एक साइड रह जाए, वो कोई भी साइड हो सकती है, वो लेफ्ट हैंड साइड भी हो सकती है, वो राइट हैंड साइड भी हो सकती है। नॉर्मली हम लेफ्ट हैंड साइड में वेरिएबल रखते हैं और राइट हैंड साइड में हम अपने सारे कांस्टेंट रख लेते हैं जो भी हमें दिए होते हैं। ठीक है, कांस्टेंट हमारे राइट हैंड साइड में हो जाता है और लेफ्ट हैंड साइड में हो जाता है हमारे वेरिएबल। ये सेपरेट करने के लिए होता है, मतलब वेरिएबल को एक जगह सेपरेट कर लें और कांस्टेंट को एक जगह सेपरेट कर लें, ताकि हमारे जो आ, सॉल्व मतलब सॉल्व कर रहे हैं हम equation को ज्यादा इजी वे में हो जाए। ठीक है, तो आगे चलते हैं। ठीक है, ये बात समझ में आ गई आपको। तो क्या करना है हमें, चलिए मैं नीचे ही कर दूंगा, यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं है। So three x plus five is equal to twenty हमें दिया हुआ है, ये एक equation दी हुई है, हम इसे transposing method से क्या करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं। सो, अभी क्या करते हैं हम सेपरेट करते हैं। So three x three x मैंने अपना वेरिएबल जो है लेफ्ट हैंड साइड पे रख लिया और क्या किया, ट्वेंटी माइनस फाइव मैंने कर दिया, twenty minus five. Transposing transposing method में सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है ध्यान देने वाली वो ये है कि आपके जो उसमें जो टर्म्स होते हैं, जो नंबर्स होते हैं, जो वेरिएबल्स होते हैं, वो ट्रांसफर होते हैं। किसके अराउंड ट्रांसफर होते हैं? हमारा जो इक्वल का साइन होता है ना, इसके अराउंड ट्रांसफर होते हैं। या तो वो लेफ्ट हैंड साइड से ट्रांसफर होगा राइट हैंड साइड में, या राइट हैंड साइड से ट्रांसफर होगा लेफ्ट हैंड साइड में, है ना। वो आगे हम सीखेंगे, आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। देखिए अभी क्या करा है कि three x plus five is equal to twenty था, तो मैंने जो है फाइव को ट्रांसफर करा है, मैंने फाइव को ट्रांसफर करा है लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड पे, तो क्या बन गया मेरा equation, three x is equal to twenty minus five, है ना। अब सर कहेंगे कि सर ये माइनस फाइव क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ तो ये प्लस फाइव है, लेफ्ट हैंड साइड पे तो प्लस फाइव था, तो आपने इसे माइनस क्यों कर दिया। तो transposing method में जब आपके जो नंबर्स हैं, आपके वेरिएबल्स हैं, जो आपके टर्म्स हैं ना, जब वो ट्रांसफर होते हैं किसके अराउंड, इक्वल के साइन के अराउंड जब वो ट्रांसफर होते हैं ना, तो उनके जो साइन है वो चेंज हो जाते हैं। मतलब प्लस जो है माइनस का हो जाता है, माइनस जो है प्लस का हो जाता है, मल्टीप्लीकेशन डिवाइड में चला जाता है और डिवाइड जो होता है वो मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है transposing method की कि जब भी वो आपके ट्रांसफर होते हैं तो उनके जो साइन होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। तो इसीलिए क्या हुआ कि three x plus five is equal to twenty था, तो three x is equal to twenty minus five हो गया, क्योंकि जब फाइव को मैंने ट्रांसफर करा तो उसका जो साइन है वो अपोजिट हो गया, यानी कि प्लस जो हो गया माइनस में हो गया। बात समझ में आ रही है? चलिए अब आगे देखते हैं। So three x is equal to twenty minus five is fifteen, okay, twenty minus five is fifteen. So equation मेरी क्या बनी रह गई अब, three x is equal to fifteen, three x is equal to fifteen, ठीक है। सो अभी आगे क्या करेंगे, x की वैल्यू हमें निकालनी है, क्योंकि हमें सॉल्व करना है ना, हमें equation को सॉल्व करना है। equation को सॉल्व करने का मतलब हमें वेरिएबल की वैल्यू चाहिए होती है उसके लिए, ठीक है। तो मैं इसे इधर करने की कोशिश करता हूँ। Three x is equal to fifteen है, three x is equal to fifteen, ठीक है। अब x की वैल्यू चाहिए ना मुझे, तो मैं x left hand side पे रहने दूंगा, x को मैं लेफ्ट हैंड साइड पे रहने दूंगा, ठीक है। और जो मेरा थ्री है, मैं थ्री को लेफ्ट हैंड साइड से ट्रांसफर करने जा रहा हूं राइट हैंड साइड पे, तो fifteen देखिए अब थ्री जो है मेरा x के साथ वो कैसा है, वो मल्टीप्लिकेशन में दिया हुआ है। और मैंने बताया आपको transposing method में क्या होता है कि आपका जब कोई भी नंबर इक्वल के अराउंड ट्रांसफर होता है, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड जाता है, तो उसका साइन चेंज हो जाता है। तो ये अगर इंटू का है तो इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड का हो जाएगा, यानी कि डिवाइड में चला जाएगा, फिफ्टीन के साथ डिवाइड में चला जाएगा। अब क्या करें, सिंपली इसे कैंसिल आउट कर दे, थ्री वन थ्री और three five jar three five jar fifteen. So answer क्या आ गया, x की वैल्यू आ गई five over one. So x is equal to answer आ गया आपका फाइव, क्योंकि वन का वन से डिवाइड करेंगे फाइव आएगा, तो वन हट गया, वन और फाइव रह गया। तो बात समझ में आई, transposing method मैंने आपको बताया equation को सॉल्व करने के लिए। सेकंड method है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे तक यही चलने वाला है आपके साथ, क्योंकि आप इसी method से अपने इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे। आप वो दोनों तरफ प्लस माइनस करने वाले method से नहीं करेंगे, आप इस method से क्या करेंगे, अपने equation को सॉल्व करेंगे। फिर से समझ लीजिए transposing method है क्या, बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से समझिए। क्या है कि transposing method में हम अपने जो नंबर्स हैं, अपने वेरिएबल्स हैं, वो हम करते हैं ट्रांसफर। ट्रांसफर कैसे करते हैं, अपने इक्वल के साइन के अराउंड ट्रांसफर करते हैं। और जब ट्रांसफर करते हैं जिस टाइम पे लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड या राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड जब हम उसे ट्रांसफर करते हैं तो उसके साइन जो है चेंज हो जाते हैं। साइन चेंज होने का मतलब क्या है कि three x is equal to twenty minus five plus five जो था वो लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड जाने पर वो माइनस फाइव हो गया। So three x is equal to fifteen, three x is equal to fifteen में जो थ्री है x के साथ वो मल्टीप्लीकेशन में है, तो वो लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड जाएगा तो मल्टीप्लीकेशन का वो डिवाइड में आ जाएगा। तो x equal to fifteen over three, so x की वैल्यू हो गई फाइव। बात समझ में आ गई, ठीक है ना। तो ये सेकंड method था transposing method for solving the simple equation, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन मैं आप और एक और मैं आपको बताऊंगा इससे करना, और कोशिश करिएगा आप साथ साथ करें, हो सकता है आप मेरे से जल्दी आंसर निकाल लें इस method से, ठीक है। तो नोट डाउन कर ले, मैं रफ करने जा रहा हूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई भी एक equation ले सकते हैं इसमें, ऐसा नहीं है, कोई भी equation आप ले सकते हैं। चलिए मैं ले लेता हूं, मैं ले लेता हूं three x over four plus five, ठीक है, plus five is equal to, आप ले लेते हैं इधर क्या ले लेते हैं, सेवनटीन, ट्वेंटी टू ले लें आप इधर, है ना, ट्वेंटी टू ले ले इधर, ठीक है, ट्वेंटी टू ले लें। So three x over four plus five is equal to twenty two. So सबसे पहले हम अपने वेरिएबल और अपने कांस्टेंट को सेपरेट करने की कोशिश करेंगे। So three x Three x over four, और मैं फाइव को ले जाऊंगा लेफ्ट हैंड साइड से right hand side. So twenty two twenty two minus five मैं इधर कर दूंगा। So three x over four ये अभी ऐसे ही चलता रहेगा। So twenty two minus five, twenty two minus five इसका कितना हो गया, ये हो गया सेवनटीन, ये हो गया सेवनटीन। अब क्या करना है, अब देखिए क्या करना है, हमें x x को हमें अकेला छोड़ना है और बाकी सारे नंबर हमें एक साइड ले जाना है। x को हमें बाकी अकेला छोड़ना है। सो x को अकेला कैसे छोड़ सकते हैं, देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूं x, मैंने x को अकेला छोड़ दिया यहाँ पर, ठीक है। अब जो बाकी के नंबर है वो राइट राइट हैंड साइड पे कैसे ट्रांसफर होंगे वो देखिए, सेवनटीन इंटू फोर, देखिए फोर मेरा जो है डिवीजन में था, फोर मेरा जो लेफ्ट हैंड साइड में था वो डिवीजन में था। अब मैं उसे राइट हैंड साइड पे पहुंचा रहा हूं, मैं उसे इक्वल के राइट हैंड साइड पे पहुंचा रहा हूं, तो इसका साइन चेंज होगा। तो जो मेरा फोर था वो डिवीजन में था, डिवीजन में था तो राइट हैंड साइड पे क्या हो गया, जाके क्या हो गया आपका, किसका हो गया, मल्टीप्लीकेशन का हो गया, ठीक है। फोर तो इधर से चला गया और डिवाइड डिवाइड आएगा ना, अभी थ्री भी बच रहा है। थ्री मेरा एक्स के साथ कैसे था, वो मल्टीप्लीकेशन में था, तो राइट हैंड साइड पे जाएगा तो वो डिवीजन में नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा सर, बिल्कुल आ जाएगा। सो x की वैल्यू कैसे आ जाएगी, आप seventeen into four over three करेंगे तो आपकी x की वैल्यू आ जाएगी। I hope आपको समझ में आ रहा होगा क्या है transposing method. देखिए three x plus three x over four plus five is equal to twenty two मेरी जो थी equation थी, तो मैंने क्या करा, थ्री एक्स ओवर फोर को पहले एक, एक साइड रखकर फाइव को मैंने राइट हैंड साइड पे भेज दिया। फाइव को जब राइट हैंड साइड पे भेजा तो ट्वेंटी टू माइनस फाइव हुआ तो वो हो गया seventeen. So three x over four equal to seventeen मेरा आंसर आ गया। अब मुझे क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है ना, तो एक्स को मैं क्या करूंगा, बिल्कुल सेपरेट रखूंगा एक तरफ और सारे नंबर्स जो है मैं एक तरफ पहुंचा दूंगा। सो सेवनटीन इंटू फोर क्यों हुआ, क्योंकि फोर मेरा जो लेफ्ट हैंड साइड में था वो डिवीजन में था, अब राइट हैंड साइड पे गया तो वो मल्टीप्लीकेशन में हो गया, और जो थ्री मेरा था लेफ्ट हैंड साइड में वो कैसा था, वो मल्टीप्लीकेशन का था, तो राइट हैंड साइड में गया तो वो हो गया डिवीजन का। तो x की वैल्यू कैसे आ जाएगी, seventeen into four over three करेंगे आप तो x की वैल्यू आपकी निकल जाएगी। तो ये था आपका transposing method for solving the equation. Okay, ठीक है ना, देखिए समझिए और नोट डाउन करें, ठीक है ना। चलिए चलिए बढ़ते हैं आगे। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने जा रहा हूं, वो transposing method से ही करेंगे हम, है ना, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए इसे रफ आउट कर दे रहा हूं मैं। चलिए, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि बोला गया है कि in an isosceles triangle the vertex angle is twice either base angle, find the angle of triangle, find the angles of triangle. क्या बोल रहा है कि एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। सबसे पहले तो मुझे ये बता दीजिए आइसोसेलेस ट्रायंगल होता क्या है, किसी किसको पता है यहाँ पर, किस किस को पता है कि आइसोसेलेस ट्रायंगल होता क्या है, बताइए। आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है मुझे बताइए, ठीक है।
एक ट्रायंगल है ए बी सी जो है आइसोसेलेस। सो आइसोसेलेस ट्रायंगल होता क्या है? आइसोसेलेस ट्रायंगल ये होता है कि उसके कोई भी दो एंगल और दो साइड्स, आइसोसेलेस की दो एंगल और दो साइड जो है वो इक्वल होती है। तो आप देख पा रहे हैं यहां पर कि angle B and angle C are equal, ठीक है, and side A B and A C are equal, ठीक है ना। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल सबसे पहले बात यह होता है कि उसके कोई भी दो एंगल और दो साइड जो होती है इक्वल होती है। ये मैंने लिखा है, मैं अभी इसे रफ आउट कर दूंगा, तो आप इसे लिख लीजिए कि जो आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है हमारा, उसके दो एंगल और दो साइड जो है इक्वल होती है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये। और ट्रायंगल के एंगलों का सम एक सौ अस्सी होता है, आप सबको पता है। Sum of triangle, sum sum of the angles of a triangle क्या होता है, is एक सौ अस्सी डिग्री। तो ये तीन पॉइंट लिख लीजिए आप पहले, ये आप पहले तीन पॉइंट लिख लीजिए, बाद में बढ़ेंगे हम क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले तो ये कि दो एंगल और दो साइड आपकी इक्वल होती है आइसोसेलेस ट्रायंगल में, और ट्रायंगल के तीनों एंगलों का सम जो होता है एक सौ अस्सी होता है। ये तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन के लिए, पहले ये लिख लीजिए आप, है ना। चलिए अब equation जो हमें बनानी है और जो हमें सॉल्व करना है अब उसकी तरफ बढ़ते हैं। ये तीनों पॉइंट लिख लिया ना आपने, चलिए ठीक है। तो अब देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपका जो वर्टेक्स एंगल है ना, आपका जो ट्रायंगल का वर्टेक्स एंगल है, वर्टेक्स एंगल आपका है ए, वर्टेक्स एंगल है आपका ए। तो वो क्या कह रहा है कि in an isosceles triangle the vertex angle is twice either base, यानी कि जो भी आपका बेस का एंगल है, मान लीजिए बेस का एंगल आपका एक्स है, भाई दोनों एक्स हो जाएंगे क्योंकि दोनों सेम है, बेस के एंगल दोनों सेम है। मैंने अभी बताया कि दोनों एंगल सेम होंगे क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो एंगल सेम होते हैं, तो यानी कि बी एंगल और सी एंगल दोनों सेम है, वो दोनों एक्स एक्स है। तो हमारा बेस का एंगल जो भी है, बेस का एंगल जो भी है उसका टू टाइम्स जो है वर्टेक्स एंगल है। यही बोल रहा है ना question. In an isosceles triangle the vertex angle is twice, twice यानी कि vertex angle is twice either base angle. कोई भी एक बेस एंगल, कोई भी एंगल ले ले बेस का, बी ले ले या सी ले ले, उससे दो गुना यानी कि टू टाइम्स एंगल जो है आपका वर्टेक्स एंगल यानी कि एंगल ए है। सो वर्टेक्स एंगल कितना हो जाएगा, वर्टेक्स एंगल कितना हो जाएगा आपका, vertex angle A, vertex vertex angle A is equal to two x. सही हूं मैं, सही हूं मैं, है ना, क्योंकि बेस के दो गुना जो है हमारा वर्टेक्स एंगल है, सो टू एक्स हो जाएगा। और हमारे बेस के एंगल, एंगल बी कितना हो जाएगा, एंगल ए है ये, एंगल बी कितना हो जाएगा हमारा, एंगल बी एक्स है, और एंगल सी हमारा जो है वो है एक्स। अब क्वेश्चन में हमसे पूछा गया find the angles of triangle. Triangle के जो तीनों एंगल है ना उनकी वैल्यू हमें बतानी है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि इन तीनों का sum, angle A, angle B, angle C, angle A plus angle B plus angle C जो होता है हमारा वन एटी होता है। मैंने अभी बताया आपको कि ट्रायंगल के तीनों एंगलों का सम जो होता है वन एटी होता है, मैंने बिल्कुल जस्ट अभी बताया। So angle A plus angle B plus angle C जो हो जाएगा हमारा वन एटी डिग्री हो जाएगा। सो एंगल ए की वैल्यू कितनी है, एंगल ए की वैल्यू है टू एक्स, एंगल ए की वैल्यू है two x plus angle B की वैल्यू कितनी है, एंगल बी की वैल्यू है आपकी एक्स, एंगल बी की वैल्यू है आपकी एक्स, और एंगल सी की वैल्यू कितनी है आपकी एक्स, वो भी एक्स है। किसके बराबर हो जाएगा वन वन एटी डिग्री के। So two x plus one x is three x plus one x is four x, तो कितना हो गया ये, ये हो गया फोर एक्स। फोर एक्स किसके बराबर हो गया वन एटी डिग्री के। क्या मैं सही हूं? क्योंकि हमने तीनों एंगल को ऐड कर दिया ना, two x plus one x is three x plus one x is four x, so four x is equal to one eighty, four x is equal to one eighty. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं इसे रफ करने जा रहा हूं, है ना। चलिए यहाँ पे मैं लिख देता हूं, ये क्वेश्चन अब आ गया इधर, है ना, यहाँ नीचे से अब आ गया इधर। So four x is equal to one eighty, so four x four x is equal to one eighty. फिर वही transposing method से हम करेंगे इसे, जो हमारा फोर है एक्स के साथ मल्टीप्लीकेशन में है तो अपोजिट साइड जाने पे कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा डिवीजन में। सो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स की वैल्यू हो जाएगी one eighty, one eighty over four, one eighty over four. अब फोर से इसे डिवाइड कर ले, कितना हो जाएगा, four four are four four are sixteen. अब सिक्सटीन, एटीन में से सिक्सटीन गए, टू बचे, टू आपका जीरो के पास जाएगा, सो वहां पे आ गया कितना आ गया, कितना आ गया ट्वेंटी आ गया ना, ट्वेंटी आ गया, four five are twenty, four five are twenty. तो x की वैल्यू आ गई आपकी फोर्टी फाइव, x की वैल्यू आ गई आपकी फोर्टी फाइव। चलिए ये x की वैल्यू आई है, अभी क्वेश्चन पूरा नहीं हुआ है, ये आई है जो वैल्यू वो आई है x की वैल्यू, ठीक है ना, x की वैल्यू आ गई। अब हमें एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी की वैल्यू बतानी है। एंगल ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एंगल ए की वैल्यू यानी कि two into forty five, two into forty five, so ninety degree. Angle A हो गया आपका नाइंटी डिग्री। एंगल बी कितना हो जाएगा आपका, एंगल बी कितना हो जाएगा आपका, x की वैल्यू जो है वो फोर्टी फाइव ही रहने वाली है, सो फोर्टी फाइव। एंगल सी की वैल्यू क्या है x, सो एंगल सी की वैल्यू हो जाएगी आपकी फोर्टी फाइव।
ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया? फिर से समझा देता हूँ। बोला गया था क्वेश्चन में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ओलंपियाड वाले जो बच्चे हैं इस क्वेश्चन को बहुत ही इंपॉर्टेंट लेके चले, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ऐसे ऐसे जो फॉर्मेट होते हैं क्वेश्चन के, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं ओलंपियाड में, है ना। So in an isosceles triangle the vertex angle is twice either base angle, find the angle of triangle. तो बोला गया है कि बेस एंगल का जो है दुगना होगा आपका vertex angle. So vertex angle A कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। बेस एंगल बी कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और बेस एंगल सी कितना हो जाएगा, वो भी एक्स हो जाएगा, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल है। सो दो एंगल आपके सेम रहने वाले, सो एक्स एक्स। अब हमें पता है कि एंगल के ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम, यानी कि एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी का सम क्या होगा, वन एट्टी होगा। हमने तीनों को क्या कर दिया, ऐड कर दिया, two x plus x plus x is equal to one eighty और four x is equal to one eighty, four x equal to one eighty. अब फोर एक्स की में से हमने क्या करा, एक्स की वैल्यू निकाल ली transposing method वाले से। So four x equal to one eighty, x की वैल्यू आ गई आपकी फोर्टी फाइव। एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव आई है, ध्यान रखिए एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव आई है, ये ट्रायंगल के एंगल की वैल्यू नहीं आई है, ये एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव आई है। अब देखिए हमने वर्टेक्स एंगल कितना मांगा था, वर्टेक्स एंगल ए कितना था, टू एक्स के बराबर था, क्योंकि ट्वाइस था ना तो टू एक्स के बराबर था, तो वो two into forty five, angle A two into forty five कितना हो गया, एंगल ए कितना हो गया हमारा नाइंटी डिग्री। एंगल बी जो एक्स था हमारा, तो वो एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव आई है ना, तो एंगल बी हमारा फोर्टी फाइव हो गया और एंगल सी हमारा अगेन फोर्टी फाइव हो गया। तो कुछ इस तरह से आपका वो बन गया, क्या कहते हैं, मैं इसे रफ कर दे रहा हूं। तो आपका जो ट्रायंगल है, आपका जो ट्रायंगल है वो कुछ इस तरह से बन गया, ये, ये और आपका ये, ठीक है। ये एंगल ए है आपका, ये आपका एंगल बी है और ये आपका एंगल सी है। सो ये तो आ गया आपका नाइंटी डिग्री, ये तो आ गया आपका नाइंटी डिग्री, ये आपका आपका आ गया पैंतालीस डिग्री और ये भी आपका आ गया पैंतालीस डिग्री। तीनों एंगल का आंसर हम निकाल चुके हैं कि एंगल ए जो है नाइंटी डिग्री है, एंगल बी जो है पैंतालीस डिग्री है और एंगल सी आपका पैंतालीस डिग्री है। तो I hope आपको ये वाला जो क्वेश्चन है समझ में आया होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा कॉन्सेप्ट है, है ना, ठीक है। सो, ये जो था आज का वीडियो, आज का वीडियो इसी पे बेस्ड था कि आ, आपको method जो है सिखाना था। आज का जो वीडियो था वो इसी चीज पे था कि equation को transposing वाले method से कैसे सॉल्व किया जाए, क्योंकि बहुत इजी जो है ये method है और आगे तक यूज होने वाला method है, और उसी के चलते मैंने एक क्वेश्चन आपको बहुत इंपॉर्टेंट आपको करवाया, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो क्लियर हुआ होगा, कोई डाउट नहीं रहा होगा, और इन केस अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि आ, सर मुझे इस वाले पॉइंट पे समझ नहीं आया है तो मुझे ये वाला पॉइंट फिर से समझा दीजिए, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो देखिए, मैं लाइक करने के लिए नहीं बोलूंगा, अगर वीडियो आपको सच में अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि I think आपको बहुत जो कंटेंट मिल रहा है uh, इस पे वो बहुत अच्छा मिल रहा है। वीडियो को शेयर करें ज्यादा से ज्यादा ताकि आपके दोस्तों को भी इसका बेनिफिट मिलता रहे। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको जो नोटिफिकेशन है रेगुलरली मिलते रहे, ठीक है। सो वीडियो को आज यहीं खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। घर पे रहें, सुरक्षित रहें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।